Dear students, चलिए हम लोग चलते हैं, class 10th class के math subject को हम लोग पढ़ते हैं, 10th class में subject math जैसा कि जानते हैं, हम लोग NCRT के maths को follow करते हैं, तो NCRT से जैसा जानते हैं आप की exercise 4.3 तक के हम लोग का जो question है, वो बिल्कुल ही complete हो गया है तो अब जब हम लोग का complete हो गया, तो आईए हम लोग चलते हैं, exercise 4.4 को पढ़ते हैं आप समझ पा रहे होंगे कि 4.4, directly हम exercise start नहीं करते हैं, सबसे पहले exercise 4.4 में जैसा question है उस question से related हम कुछ example से देकर कुछ question समझाते हैं, सबसे पहले हम लोग उसको theory के basis पर पढ़ते हैं कि exercise 4.4 में का पहले आप theory समझ जाओ, कि आप उसके पहले कुछ example, कुछ options आपको समझा देते हैं ताकि जो प्रश्ण वाली यानि कि exercise में जो question मिलेगा, तो वो problem नहीं होगा तो exercise 4.4 के लिए, जो सबसे एहम बात है, वो हम लोग सीखेंगे मूलो का प्रकृती के बारे में मूलो का प्रकृती के बारे में, तो आपको पता होना चाहिए, कि मूलो का प्रकृती का मतलब क्या है मूलों का प्रकृति मूल का मतलब क्या होता है जी हाँ आप जानते हल होता है अगर किसी भी समिकरन को द्विघात समिकरन को हल ग्यात करने के लिए बोलता है या फिर मूल ग्यात करने के लिए बोलता है हम बता चुके हैं आपको कि दोनों एक ही होता है मूल बोले या फिर हल बोले दोनों का मतलब एक ही होता है अब आईए जानते हैं कि मूलो का प्रकृती किस पर निर्वर करता है तो इसमें हम लोग एक चीज लिखेंगे कि मूलो की प्रकृती जो है मूलो की प्रकृती डी पर निर्वर करती है और D के बारे में तो आप जानते हैं D को हम लोग विवेचक के नाम से जानते हैं या फिर इसी को विविक्तकर भी बोला जाता है विविक्तकर हाँ इसको D को विवेचक भी बोलते हैं या विविक्तकर भी बोलते हैं तो हम यह बोल सकते हैं कि मूलो की प्रकृति डी ब्रैकेट में डी को क्या बोलता है विवेचा क्या विविक्त कर पर निर्वर करता है तो मूलो की प्रकृति जो है वो बिल्कुल हम लोग समझ पा रहे हैं डी पर निर्वर करता है अब D का मतलब क्या है तो D का मतलब तो जानते ही है अगर आप भूल पा रहे होंगे तो देख लिजे D का फर्मुला होता है B square minus 4AC जो की सबसे अहम बात है सबसे अहम फर्मुला है D बराबर B square minus 4AC अब मुलो की प्रकृती में D बराबर B square minus 4AC का value किस तरीके से है या फिर इसमें मुलो की प्रकृती हम लोग कैसे decide करते हैं आईए हम लोग जानते हैं तो मुलो की प्रकृती जो है वो बिलकुल तीन भाग में बाटा हुआ है कितने भाग में? तीन भाग में जिसको बोलते हम लोग case number first C A S C case number first तो case number first क्या है? जब D का value 0 से बड़ा होगा जब D का value 0 से बड़ा होगा यानि कि समझ पा रहे होंगे न? 1 हो, 2 हो, 3 हो, 4 हो, 5 हो यह तो समझ पा रहे होंगे? जब D का value अगर 0 से बड़ा हो जाएगा तब पहला हम लोगों को मामला यह पता जल जाता है कि मूलो का अस्तित्व है पहला बात तो यह पता चला यानि कि यह चीज़ तो हम लोग अल्रेड़ी पहले से जानते हैं लेकिन फिर भी हमें और कुछ अलग तरीके से भी सिखना होगा कुछ अलग बाते भी हैं तो आप ज़रा सबर कीजिए तो अगर d का वेलू 0 से बड़ा हो जाए यानि कि 1 आ जाए, 2 आ जाए, 3 आ जाए 0 से बड़ा होना चाहिए, 0 भी नहीं होना चाहिए याद रखिए, क्योंकि 0 कब होता, जब यहाँ पर बराबर लगाते तब तो d का वेलू अगर 0 से बड़ा आ जाए तब पर भी क्या होता है, मूल का अस्तित्व है का मतलब यह है, कि उसे हल किया जा सकता है उसका x का मान निकाला जा सकता है, ठीक है अच्छा फिर, अगर d का वेलू 0 से बड़ा होगा तो हम लोग जानते हैं कि कई गो मूल होंगे मूल तो निकाला जाएगा, लेकिन इसके 2 मूल होंगे जी हाँ, जैसे कि मातलब हम लोग जानते ही है कि द्विघात समिकरन में उसका दूग वांसा राता है तो अगर जब उसको मूलो का स्थित्व है इसका मतलब है कि मूल निकाला जा सकता है तो बिल्कुल उसको दूगो मूल होगा दूगो मूल का मतलब उसका दूगो आसर आएगा अच्छा इसके दोनो मूल इसके दोनो मूल दोनो मूल दोनों मूल का मतलब क्या X का value दूग वांसर आता है न तो दोनों मूल बोला जा रहा है जो दूग वांसर आता है ओ दोनों मूल अलग अलग होते हैं अलग अलग होते हैं अलग अलग होते हैं का मतलब क्या ये तो पता चल गया कि दो मूल होंगे अब दो मूल होंगे का मतलब क्या X का वेलू हो सकता है कि 4 आ जाए एगो के X का वेलू 5 आ जाए तो अलग अलग का मतलब है हुआ कि दूनों का वेलू अलग अलग आएगा यानि कि दूनों मान ले जाए कि दूगो मूल होगा तो दूगो आंसर आएगा एगो X का value हो सकता है कि 8 आजाए एगो कह हो सकता है X का value 10 आजाए तो इस तरीके से बोला जा रहा है कि इसका 2 जो मूल होंगे वो बिल्कुल अलग-अलग होंगे तो आप बिल्कुल आपको पहला case से याद होना चाहिए कि जब D का value अगर 0 से बड़ा हो जाता है नोटबुक में अपने कोपी में बिल्कुल exercise 4.4 का theory करके आपको ऐसे ही चीजों को note करना है ठीक है क्योंकि ये बाद में जरूर काम आएगा आपको case 2 में हम लोग सिख रहे हैं कि जब D का value 0 के equal हो गया यानि कि अब अगर दूसरा case ही ये आया कि जब D का value 0 से बराबर आ गया तब क्या बोल सकते हैं हम लोग जैसा कि हम लोग जानते हैं कि D का value 0 रहे या फिर 0 से बड़ा रहे तब पर भी मूलो का स्तित्व होता है तो यहां पे भी क्या होगा मूलो का स्तित्व होता है यहां पर भी मूलो कास्तित होता है अच्छा जब मूलो कास्तित हो गया तो द्विघात समी करण में कितने मूल होते हैं तो दो मूल होते हैं तो यहां पर भी लिखेंगे इसके दो मूल होंगे लेकिन अब लास्ट पॉइंट जो है याद रखिएगा कि D का वेलू अगर 0 से बड़ा होगा तो दूगो जो X का वेलू आंसर आता है वो बिल्कुल क्या होते हैं दोनों अलग-अलग होते हैं ठीक है दोनों अलग-अलग होते हैं कब जब D का वेलू 0 से बड़ा होता था तो दोनों मूल बराबर होते हैं देखे आप ध्यान से चीजों को समझेगा आप इतना तरीके से कोशन को बनाये हैं कभी-कभी आपको ऐसा लगा होगा कि X का वेलू दूनों जब पोजिटिव लेते होंगे प्लस मिलेते होंगे या फिर माइनस मिलेते होंगे यानि कि दूगो आंसर आता होगा तो दोनों सेम सेम आंसर आता होगा तो इसका मतलब यह हुआ कि वहां का डी का वेलू कितना आ रहा है D का value 0 से छोटा हो जब D का value 0 से छोटा हो तो सबसे पहला हम लोग ये बात लिख सकते हैं जिसे यहां लिखे थे कि मुलो का अस्तित्व होता है तो यहां पर यह लिखेंगे कि मुलो का अस्तित्व ही नहीं होता है मुलो का अस्तित्व नहीं होता है और आप यहाँ पर यह चीज समझे कि जब मुलो का स्थित्व होगा ही नहीं तो फिर उसका 2 गो मूल होगा कि 4 गो मूल होगा यानि कि जब उसको हल किया ही नहीं जा सकता है तब यह कैसे पता लगाएंगे कि X का वेलू क्या आएगा कि कई गो आएगा कि दुनों बराबर आएगा कि क्या नहीं आएगा इसलिए आप यहाँ पर सवबात की एक बात आप यहाँ से यह बोलिएगा कि मुलो का स्थित्व ही नहीं है मतलब आगे का काम किया ही नहीं जा सकता है ठीक है तो यह बात बिल्कुल आप याद रखिएगा पहले बटाईएगा कि तुज्या सवाल पूछ रहा होगा अगला है यह आता ही नहीं है Quindi कुछ का एको हल नहीं होगा ठीक है क्योंकि उसको हल ग्यात नहीं किया जा सकता है अब आपको इतने तरीके से हम अच्छे से समझा है फिर भी अगर समझ में नहीं आये तो एक हम एक्जामपल पर लेते हैं कोश्चन अब एक्जामपल को ध्यान से आप नोट बुक में नोट भी किजिएगा और आप ध्यान से समझने का परियास भी किजिएगा पहला एक्जामपल लेते हैं पहला एक्जामपल है द्विगात समीकरन का एक स्क्वार माइनस वह जर बलर हो जर है हां एक स्क्वार माइनस 4x प्लस 4 इकवल टू 0 यह सवाल है अब इस सवाल को आपको क्या क करना है अच्छे से समझतना है यहां से गर हम बोले कि A का वेलू क्या होगा तो आप बोलेंगे 1 B का वेलू कितना होगा तो आप बोलेंगे तो माइनस चार का स्कुरर कितना होगा 16 और माइनस 16 तो यहां पर कितना लिखेंगे 0 तो जब 0 आ गया तब क्या मुलोकस्तितव है कि नहीं है तो बिल्कुल है देखें मूलो का स्थित्व कहां कहां होता है D मराबर 0 में भी मूलो का स्थित्व होता है और D का वेलू 0 से बढ़ा आता है तपर भी मूलो का स्थित्व होता है तो यहां पर आप यह लिखेगा कि यहां इस समिकरन का मूलो का स्थित्व है मुलो का अस्तित्व है जब मुलो का अस्तित्व है तो x बराबर formula निकाल सकते हैं द्विघासिती सूत्र है, इसको बोला जाता है तो द्विघासिती सूत्र जो है वो minus b plus minus root d बटा में 2 way होता है तो यहाँ पर देख पर होंगो minus तो formula में है और B का VELU कितना, तो V का VELU माइनस 4 प्लस माइनस रूट D तो रूट D का मतलब कितना 0 बटा में कितना 2 into A अब देख पा रहेंगे माइनस माइनस कितना होता है तो प्लस 4 उब प्लस माइनस अब 0 का वर्ग मूल कितना होता है जीरो बटा दू गुना ए तो ए का वेलू कितना है यहां से देख पार होंगे 1 तो दू गुना 1 तो कुल मिला कर 4 पलस माइनस जीरो बटा दू जब यहां से आप दू गोड टर्म्स लिजेगा यानि कि आप पलस वेलू यूज किजिएगा और मैंनस वहलू यूज किजिएगा तब कैसे बनेगा ओ देखिए हैं जैसे मान लिया जाए कि 4 प्लस मैनस 0 है और बटा में कितना है दो है ठीक है अब यहाँ से आप एक तरफ लिजेगा पलस value, एक तरफ लिजेगा माइनस value तो पलस वाला लेंगे तो कितना बनेगा 4 पलस 0 बटा में दू और 4 माइनस 0 बटा में दू तो यहाँ पे 4 में 0 जोड़ेंगे तो 4 बटा दू और 4 में 0 बटा दू तो आप देख पार होंगे कि एगों में भी दू आंसर आ रहा है और दूसरा वला में भी दू आ रहा है कट जा रहे है दू आरम की नहीं तो इससे यही प्रूफ होता है हम आपको एक्जांपल क्यों दिये ताकि आपके अंदर ऐसा अच्छी सोचावट आ सके आप चीजों को देखिए आप प्रूफ के सा तो था यानि की है तो हम लोग एक्स का वैलू द्विखाति सुत्र की सहता से प्रूफ कियें यब निकाले तो करो मूल निकला दू को निकला दू गोल निकला और दूनों हल को देखिए तो कोई दूनों हल कैसा है बिल्कुल बराबर है तो आपको हम यही समझाना चाहे है डेर स्टूडेंट कि अगर डी का वेलू जीरो आ जाए डी का वेलू कितना आ जाए जीरो तो आप लिखेगा कि मुलो कास्तितों है और मुलो कास्तितों में क्या होता है दूनों दोनो मुल बराबर होता है आप देखिए आप चुकि मैथ के स्टूडेंट है मैथ पढ़ रहे हैं तो आपको जो है कोई व्यक्ति कोई सर कोई आपके दोस्त उल्टा भी पूछ सकते हैं कैसे उल्टा पूछ सकते हैं कि आप बताओ कि दूगो कोई दूगाती समिकरन के दूगो मुल है ठीक है और दोनो मुल जब बराबर आता है तब डी का मान केतना होना चाहिए तो आप बिल्कुल बे ही चक बोलिएगा कि डी का फेलू 0 होना चाहिए अरे बाई उल्टा पूछ रहे यह जब उल्टा पूछ रहाए तो आपको उल्टा सोचना पड़ेगा आप कभी भी कोई चीजों को रटो नहीं को चीजों को बिल्कुल रटो नहीं आप आप प्राब्लेम समझेनों कि वह बोल क्या रहा है कि दूगो जो मूल है वो दूनों मूल जो है बराबर आता है तो कब बराबर आता है तो आप बुलिएगा कि जब D का value जिरो आ जाता है तो दूनों मूल क्या हो जाते हैं बराबर हो जाता है चलिए एक और example के तरफ हम लोग बढ़ता है एक्जाम्पल नमबर 2 लेते हैं यहाँ पर एक्जाम्पल नमबर 1 था अब एक्जाम्पल नमबर 2 लेते हैं दूसरे एक्जाम्पल कुछ इस तरीके से है x square x square minus 5x plus 6 equal to 0 ठीक है अब जब x square minus 5x plus 6 equal to 0 है तो आप इस question को देखते ही आप ये लिख पाएंगे 1, a का value 1 b का value minus 5 c का value 6 को दिकत नहीं है अब यहाँ से d का value निकालेंगे formula क्या वही v square minus 4 है थी v का value कितना minus 5 इसका square किजिए minus 4, a कितना 1 c कितना 6 तो minus 5 का square कितना 25 और ये 64 जा कितना 24 तो 24 मर करेंगे तो कितना आ रहा है 1 अब जड़ा बताइए कि यहाँ पे d का value कितना आ रहा है चीजों को देखिए 1 आ रहा है तो 1 जो होता है 0 से बढ़ा रहा है तो यहाँ पे आप ऐसे लिख सकते हैं कि यहाँ d का value 0 से बढ़ा आया कितना आया, वन आया, तो 0 से बड़ा न हुआ, इसलिए इस समीकरन के मूलो का अस्तित्व है, मूलो का अस्तित्व है, बिल्कुल है, हम लोग निकाल सकते हैं, तो अब आपको क्या करना पड़ेगा, एक्स बराबर, फर्मुला से माइनस B, पलस माइनस रूट D, बड़ा में 2A, इससे चलना पड़ेगा, अच्छा, अब इससे चलेंगे हम, तो आप ये देख पा रहोंगे, कि इससे जैसे चलेंगे, तो हम लोग को मिलेगा क्या, माइनस तो फर्मुला से है, और B का वेलू कितना आया, 1, बड़ा में कितना, 2A, तो A का वेलू कितना है, देख पार होंगे 1, तो यहां तो के जैगा पर 1 रख दी, अब माइनस माइनस क्या होता है, पलस 5, पलस माइनस, वन का स्क्वायर रूट कितना होता है, 1, वन का वर्मूल 1, बड़ा में 2, अब यहां से हम दो तरह का वेलू लेंगे, एगो पलस, एगो माइनस, तो जब पलस लेंगे तो यहां हो जाएगा 5 पलस, यह वाला पलस लेना है, पलस 1 बड़ा 2, और जब माइनस लिए हैं, तो यहां पर पलस माइनस है, तो एगो लेना है माइनस, 5 माइनस 1 बड़ा 2, तो 6 बाई कितना ह हुआ, यहां कितना हुआ, फोर बाइ टू तो यहां ओं झा जाएगा टू और यहां ओं जाएगा त्री तो आप क्या सिखाना चाहरत है कि अगर डी का वेलू जिरो से बढ़ा हुआ मतलब एक आया चार आया आठ आया दस आया जिरो से बढ़ा आया तो जो दूगों मुल निकलेगा दोनों बिल्कुल अलग-अलग होता है और आप इन चीजों को ध्यान से बिल्कुल तरीके से आप समझेगा हम अगर उल्टा भी पुछेंगे कि डियर स्टुडेंट्स आप ये बताइए कि कोई द्विघात समिकरन है और द्विघात समिकरन के दूगों मुल कास्तित्व निकलता भी है निकल भी रहा है लेकिन दोन अलग-अलग है तो जब दोनों अलग-अलग है तब कौन सा किस में अलग-अलग होगा तो आप बताइएगा कि जब डी का वेलू 0 से बड़ा होता है तब चलिए आईए अगला हम एक्जांपल लेते हैं एक्जांपल नमबर 3 इसमें लेते हैं 8x स्क्वार प्लस 3x प्लस 1 एक्वल टू जीरो ऐसा अगर कोई equation रहेगा समीकरन रहेगा यहां से एका वेलू कितना 8 बी का वेलू कितना 3 जी का वेलू कितना 1 अब जब ए बी सी का वेलू दिया रहेगा तो आप डी कैसे निकालेंगे तो बी का फर्मूला बी स्क्वार माइनस 4 एसी बी स्क्वार का मत लग तुरितीन का स्क्वार ना बी का वेलू 3 है यहां से मिस्टेक हो गया बी स्क्वार मेंने 3 का स्क्वार माइनस 4 एक वेलू 8 तो तीन का स्क्वार कितना 9-32 और जब इसको 32 में से 9 में से 32 घटाते हैं कितना बचता है तो इसमें बचेगा 21 तोरी 23 न माइनस में 23 बचेगा ठीक है तो माइनस 23 तो जब आप बताईए कि यह माइनस में 23 आ रहा है तो क्या इसका मुलो का स्थित्व है तो यहां पर लिखिएगा कि यहां लिखिएगा इसका मुलो का अस्थित्व और जब नहीं है तो आगे का काम करना ही बेकार है है न भाई क्योंकि आगे होई नहीं सकता है क्योंकि D का value कोची में आ गया माइनस में आ गया तो इन चीजों को आप अच्छे तरीके से समझे आपका main बात यहीं तीनों है case 1 case 2 और एक बताए न case number 3 case number 3 कि दरगिया यह रहाँ का case 3 लेकिन आपको याद करना ये दो चीज है कि डीक अवेलू 0 से बड़ा होगा तो दूगों मूल निकाला जा सकता है अस्तित्व होता है और दोनों अलग अलग होते हैं अगर डीक अवेलू 0 रहा तो दोनों मूल बिल्कुल बराबर होते हैं अगर आपको प्यारे स्टुडेंट्स अगर आपको यह बुलेगा कि दोनों मूल बराबर है तब आप क्या करेंगे तो आप डी बराबर 0 करेंगे उसका उल्टा चलिए अब हम लोग कुछ को देखते है जो NCRT के बुक में आपको एक्सरसाइज 4.4 में बूल रहा है कोश्चन ज़रा बुक दिखाते हैं सामने लाते हैं आपके हाँ जी हाँ देखिए एक कोश्चन है एक्सरसाइज 4.4 क्लस 10 की मैथेमेटिक्स की बुक से कोश्चन क्या बोले ज़र अच्छा से समझे नीम्न द पहला का जो पहला है दूसरा है तीसरा है मुलो का प्रकृति ग्याद करना है प्रकृति कैसे ग्याद करेंगे तो प्रकृति कैसे ग्याद करेंगे इसको लेकर अगर सवाल उठता है तो हम लोग उसको सवाल को यही करेंगे देखिए जैसे माल लिया कि कोई कोश्चन के बाद आपको डी कमान निकालना है और डी कमान निकालने के बाद मुलो का प्रकृति ग्याद हो जाएगा कि किस तरह का प्रकृति है उसका स्थित्व है कि नहीं है फिर क्या बोल रहे है यदि मुलो का स्थित्व हो तो उन्हें ग्याद किजिए यानि कि जिस कोश्चन में म कर पालेंगे तो यह कोश्चन को पहला का ओल कोश्चन को हम आपको एच डबलू के अंतरगत हो मुख्स के अंतरगत आपको करने के लिए छोड़ दिते हैं और आगे जो दूसरा तीसरा चौंथा पांचमा कोश्चन ये चार कोश्चन है तो हम लोग एक्ससाइज 4.4 का चार क कोश्चन बच जाएगा आज तक सिर्फ पहला का तीन तक ही छोड़ते हैं दूसरा तिसरा चौंथा पांचमा को अगले दिन देखेंगे और इस तरीके से अगले दिन हम लोग का ये जो द्विधात कमीकरन चैप्टर था ये पूरा का पूरा कंप्लिट हो जाएगा डियर स तो फिर हम लोग आगे पढ़ते ही रहेंगे जैसे तो आज तक के लिए बस इतना ही धन्यवाद